चलिए बात करते हैं इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स की। इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट, देखिए ऐसे तो ढेर सारे इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, हम लोग जिस इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स की बात करेंगे वो केवल एग्रीकल्चर वाले होंगे। एग्रीकल्चर एक्टिविटी से जुड़े हुए जितने भी इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी चर्चा करेंगे। अब ये इंटरनेशनल लेवल पर काम करते हैं तो इनकी कंट्रोलिंग बॉडी कौन है? कोई एक देश तो होगा नहीं। अगर किसी एक देश को बना भी दिया जाए तो वो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट का मिसयूज करने लगेगा, अपने देश में ही पूरा डेवलपमेंट कराएगा। इंटरनेशनल का मतलब क्या होता है? सभी देशों के लिए काम करने वाले इंस्टीट्यूट्स। तो कोई एक देश तो इसका काम बागदौड़ संभालने वाला है नहीं। इसके लिए एक एपेक्स बॉडी बनाई गई है जिसका नाम है CGIAR। क्या है भाई? CGIAR। 1971 में ये बॉडी बनाई गई थी, 1971 में। पूरा नाम क्या है इसका? Consultative group on international agriculture research. Consultative group of international agricultural research, international agricultural research. अब इसका नाम बदल गया है, अभी भी वैसे तो कई जगह पर आपको यही देखने को मिल जाएगा, consultative group of international agriculture research. अब इसका नाम हो गया है consortium of international agriculture research centre. Consortium of international agriculture research centre, ये शॉर्ट में कर दिया मैंने। I N T मतलब इंटरनेशनल, AGRI मतलब एग्रीकल्चर, RAS मतलब research. Consortium of international agriculture research, ये इसका प्रेजेंट नेम है। आज इसको हम लोग क्या कहते हैं? Consortium of international agriculture research centre, short में कहा जाता है इसको CGIAR। इसी के कंट्रोल में है एग्रीकल्चर के मेजर इंस्टीट्यूट्स। अभी प्रेजेंट में अगर हम बात करें तो टोटल 15 इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं इसके कंट्रोल में। कितने? 15। तो ये 15 कौन कौन से हैं वो हमें देखने हैं, उन्हीं को हमें पढ़ना है, उन्हीं को हमें याद करना है। एक एक करके कवर करें। सबसे पहला है आपका भाई international rice research institutes, international rice research institute, rice research institutes, ये सबसे पहला इंस्टीट्यूट है इंटरनेशनल लेवल का एग्रीकल्चर से रिलेटेड। 1960 में बना था ये। अच्छा, CGIAR तो 1971 में बना, तो ये 1960 में किसने बनवा दिया? उस समय दो फाउंडेशन बहुत इंपॉर्टेंट थी, बड़ी काम किया उन्होंने, एक फोर्ड फाउंडेशन और एक रॉकफेलर फाउंडेशन, उसी ने बनवाया इसको। हेडक्वार्टर कहां पर है भाई इसका?
हेडक्वार्टर है इसका Philippines में, P H I double L I P N E S, देख लेना स्पेलिंग गलत ही होगी Philippines की spelling, P H I L I double P I N E S, ऐसा ही कुछ है, double P I N E S, ठीक है। चलो Philippines समझ तो गए, Philippines में है इसका International rice research institute, 1960 में इसकी स्थापना हुई थी। दूसरे की अगर हम बात करें तो वह है CIMMYT, ये भी नाम आप लोगों ने सुना होगा CIMMYT। हालांकि ये जो CIMMYT है इसका अगर एक्चुअल फुल नेम देखा जाए तो वो स्पेनिश लैंग्वेज में है, वो हमको नहीं पढ़ना, हमको इसका इंग्लिश वाला नाम क्या है वो देखना है। तो वो है International Centre for Maize and Wheat Improvement, International Centre for Maize and Wheat Improvement, ये मेज और वीट के लिए काम करता है, ठीक। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है भाई? Mexico में। इसका हेडक्वार्टर है Mexico में। 1966 में बनके तैयार हो गया था ये, 1966 में, ठीक है भाई। उसके बाद नंबर है तीसरा, तीसरे नंबर का है C I A T, C I A T. इसका भी जो एक्चुअल नेम है वो भी स्पेनिश लैंग्वेज में है, लेकिन हम इंग्लिश वाला देख लेते हैं। वो है International Centre for Tropical Agriculture, International Centre for Tropical Agriculture, Tropical Agriculture, ये है भाई। ये बड़ा इंपॉर्टेंट भी है और कंफ्यूजिंग भी है। कंफ्यूजन क्यों है? क्योंकि अभी जो फोर्थ नंबर का हम पढ़ेंगे उसके साथ बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होता है इसका। पहले तो ये देख लो भाई, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? इसका हेडक्वार्टर है Colombia के अंदर, Colombia, ठीक है। और इसका स्थापना एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 1967 में। अब जो फोर्थ नंबर का है ये है आई I T A, ये बड़ा कंफ्यूज करता है इसके साथ, क्योंकि ये है International Institutes of Tropical Agriculture, ये है International Institute of Tropical Agriculture. अब देख लो आप, सेम ही है, बस एक जगह पर सेंटर है तो एक जगह पर इंस्टीट्यूट है। यहाँ पर सेंटर लिखा हुआ है, यहाँ पर इंस्टीट्यूट लिखा हुआ है, बाकी तो सेम ही है। International Centre for Tropical Agriculture और ये भी International Institute for the Tropical Agriculture, ये भी ट्रॉपिकल Agriculture पे है, वो भी ट्रॉपिकल Agriculture पे है। फर्क इतना है कि वहाँ सेंटर लिखा है, यहाँ पर इंस्टीट्यूट लिखा है, और दोनों इंस्टीट्यूट अलग अलग हैं। ये जो है इसका हेडक्वार्टर है Nigeria में, Nigeria में इसका हेडक्वार्टर है, और एस्टेब्लिशमेंट इसका भी 1967 में ही हुआ है। याद करने का तरीका आपको बता दूं तो यहाँ पर सेंटर है तो C for centre, C for Colombia, ऐसे याद रखना, क्योंकि बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कौन सा Colombia में है और कौन सा Nigeria में है। तो C for centre, C for Colombia, ऐसे आप लोग याद रख लेना। चार हो गए, चार के बाद फिर पांचवा आ जाओ, आलू वाला है ये, International Centre for the Potato, International Centre for potato, आलू के लिए। ये 1971 में बना था। कहां पर है ये? Peru के अंदर है। ठीक है, आलू वाला हो गया। उसके बाद आ जाओ, छठवां है आपका इंपॉर्टेंट ICRISAT, जो अपने इंडिया के अंदर ही है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी, इसके ऊपर भी काफी बार क्वेश्चन पूछा गया ICRISAT के ऊपर। क्या है इसका पूरा नाम? International crop research institute for semi arid tropic. International crop research institute for semi arid tropics, यह है ICRISAT. कहां पर है यह? Hyderabad के अंदर है, Hyderabad में। गठन कब हुआ था इसका? एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 1972 में, 1972 में। ठीक है भाई, छह हो गए। छह के बाद फिर सातवां आ जाओ। सातवां है आपका African rice centre, African rice centre, African rice centre. ठीक है, ये कहां पर है भाई? ये Benin में है, Benin में है। 1971 में एस्टेब्लिश हुआ था इसका अफ्रीकन राइस सेंटर, 1971 में Benin में है ये। Benin जो है इसका भी टेम्परेरी सेंटर ही है। चलो उसके बाद आठवें नंबर का बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये है Biodiversity international. Biodiversity international बहुत इंपॉर्टेंट है भाई ये, कई बार तो इसके नाम चेंज हो चुके हैं। अभी प्रेजेंट में जो इसका नाम है वो है Biodiversity international. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है भाई? Italy में है, Italy में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, और इसकी जो एस्टेब्लिशमेंट डेट है वो 1974 की है, 1974। क्लियर? कितने हो गए? आठ। आठ के बाद अब जो नौवा है international food policy research institute, international food policy research institute, international food policy research institute कहां पर है ये? ये है Washington में, Washington DC USA में, Washington DC USA के अंदर है ये। कब एस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका? 1975 में। ठीक है अभी नौ हो गए। दसवां है आपका world fish centre, world fish centre मछलियों के लिए <clears throat> world fish centre, ये Malaysia के अंदर है, Malaysia में है। 1974 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। ग्यारहवें नंबर पर एक लिखो आप, international centre for agricultural research in dry area, जिसको अपन लोग शॉर्ट में एकार्डा कहते हैं, I C A R D A, ICARDA, international centre for agriculture research in dry area, international centre for agricultural research in dry area, dry area. वैसे तो इसका हेडक्वार्टर पहले सीरिया में था, लेकिन अब सीरिया में नहीं है, वहां से इसको शिफ्ट कर दिया है। शिफ्ट एक तरह से कह सकते हैं टेम्परेरी शिफ्ट किया है लेबनान में, लेबनान में है अभी प्रेजेंट में कहां पर है, लेबनान में है, ठीक है। और इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, 1977 को, 1977 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। कितने हो गए भाई, 11 हो गए। अब आ जाओ 12वें नंबर का है world agro forestry centre, world agro forestry centre, world agro forestry centre, ये कहां पर है, ये है केन्या के अंदर, हेडक्वार्टर है इसका केन्या में। और कब बना था ये, 1978 में, 1978 में इसका गठन हुआ था। उसके बाद आ जाओ international water management institute, international water management institute, international water management institute <coughs> ये कहां पर है भाई, कोलंबो श्रीलंका में। कोलंबो, वो Colombia से कंफ्यूज मत हो जाना, वो Colombia अलग देश है, ये कोलंबो श्रीलंका में है, ये श्रीलंका में है। 1985 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, 1985 में इसका गठन हुआ था, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाओ, ये आपका है centre for the international forestry research, centre for international forestry research, international forestry research, international forestry research के लिए है। यह है इंडोनेशिया में, हेडक्वार्टर है इसका इंडोनेशिया, ठीक। और इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1993 में। और एक लास्ट फिफ्टींथ है आपका international livestock research institute, international livestock research institute, ये भी कहां पर है आपका, केन्या के अंदर है, ठीक है। 1994 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। तो ये टोटल 15 इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है एग्रीकल्चर से रिलेटेड है जो CGIAR के कंट्रोल में आते हैं। ये मैंने सीक्वेंस में मैंने याद कर रखे हैं, आप किसी और भी सीक्वेंस में याद कर सकते हो, आपकी मर्जी है। मुझे इसी सीक्वेंस में याद है तो मैंने आपको इस सीक्वेंस में बता दिया। जरूरी नहीं है कि भाई आप भी इसी सीक्वेंस में याद करो कि 12वें नंबर पर एग्रो फॉरेस्ट्री वाला याद करना है, 14वें नंबर पर इंटरनेशनल फॉरेस्ट्री वाला याद करना है, ऐसा कुछ नहीं है। आपकी मर्जी, आप अपने हिसाब से इसे याद कर सकते हो, आपके अपने तरीके से। मेरा तरीका ये था याद करने का, मुझे इस सीक्वेंस में बहुत लंबे समय से याद है तो मुझे इसी में याद है, इसी में मैं बता देता हूँ, ठीक है भाई। ये इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, इनके ऊपर क्वेश्चंस कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल ये 15 ही हैं, इन 15 के अलावा और भी बहुत सारे इंटरनेशनल लेवल के इंस्टीट्यूट्स हैं जो डायरेक्टली किसी ना किसी कंट्री के अंडर में आते हैं, लेकिन CGIAR के अंडर में नहीं आते। CGIAR के अंडर में आज की तारीख में प्रेजेंट में 15 इंस्टीट्यूट्स हैं और वो 15 इंस्टीट्यूट्स ये हैं, ठीक। चलिए, थैंक यू.